Everyone, welcome to my channel Aim Education. बच्चों, मैं आज आपको class 10th history का चैप्टर 7 का पार्ट 2 एक्सप्लेन करूंगी, क्योंकि पार्ट 1 में पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। उसके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर आज हम एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए, चैप्टर का नेम है imperialism and imperialism and colonialism. तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Giving suitable example, describe the measures by which the imperialistic countries conquer most of the part of the Africa. इसमें कहा गया है कि उदाहरण के साथ बताइए कि जो साम्राज्यवादी जो देश थे उन्होंने अफ्रीका के किन किन क्षेत्रों पर, मोस्ट ऑफ द क्षेत्रों पर, जो ज़्यादा जो क्षेत्र थे उन पर किस तरह से कंक्वायर किया, विजय पाई। आंसर है the explorer the explorer merchant and Christian clergy play played a special role in the conquest of Africa. जो, अ, जो यूरोप के जो एक्सप्लोरर थे, व्यापारी थे, क्रिश्चियन थे, पादरी, उन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई अफ्रीका के बहुत सारे हिस्सों पर, अ, नियंत्रण करवाने के लिए। The European governments provide military support to all the them and prepared the base of its conquest. जो यूरोपियन जो सरकार थी उन्होंने क्लर्जी को, मर्चेंट को, एक्सप्लोरर को अपनी मिलिट्री भी प्रोवाइड की ताकि उनकी हेल्प हो सके और वो उन क्षेत्रों पर नियंत्रण कर सके। The description of the process is as follow. और इनके बारे में जो बहुत सारी बातें हैं वो नीचे दी गई हैं। सबसे फर्स्ट है इनिशियली बाय प्लंडर। शुरू में तो लूटपाट करके उन्होंने कुछ हिस्सों को अपना बनाया यूरोपियन कंट्रीज ने। The imperialistic powers kept the market of loot hot in many part of Africa. सबसे शुरू में जो साम्राज्यवादी जो शक्तियाँ थी उन्होंने लूटपाट के बाजार को पहले तो गर्म रखा, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने लूटपाट रखी। They kept sending gold and silver here home. उन्होंने वहाँ पर गोल्ड सिल्वर सब इन चीज़ों का लूटपाट की और अपने घरों, अपने होम को भेजा। नंबर सेकंड है स्लेव ट्रेड। दूसरा हेडिंग है गुलामों का व्यापार किया फिर उन्होंने जो यूरोपियन कंट्रीज थी। They also extended their influence in Africa through the slave trade. जो यूरोपियन कंट्री थी उन्होंने एक्सटेंड किया, सारे में अपने प्रभाव को फैलाया अफ्रीका में स्लेव का ट्रेड, गुलामों का व्यापार चलाकर। किस तरह से द प्रोवाइडिंग यूरोपियन गुड्स, सबसे पहले यूरोपियन सामान को वहाँ पर ले जाकर, they use to fill their ship, उन्हें अपने शिप वहाँ से भरने पड़ते थे विद स्लेव। पहले शिपों को भरते थे, वो सामान भरते थे और गुलामों को भी भरते थे। एंड सोल्ड देम, और फिर वो उन्हें, उन गुलामों को बेच देते थे अमेरिका के, अमेरिका के बाजार में। नंबर थर्ड है कंट्रीब्यूशन ऑफ द क्लर्जी।
जो अफ्रीका के बहुत सारे हिस्सों पर जो विजय पाई गई उसमें जो पादरी थे, चर्च के जो पुजारी थे, उनका क्या योगदान था। Christians clergy considered Africa as a suitable place for the propagation, propagation of Christianity. Christians जो क्लर्जी थे, पादरी थे, वो समझते थे कि <coughs> वो समझते थे कि जो अफ्रीका है वो सबसे सुटेबल प्लेस है उनके लिए, सबसे अच्छी जगह है अपनी ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। The merchants used the influence of the clergy, और जो व्यापारी थे वो भी क्लर्जी से प्रभावित होते थे। नंबर थर्ड है बाय सेंडिंग आर्मीज। जो यूरोपियन कंट्री होती थी वहाँ की जो गवर्नमेंट होती थी वो, अ, क्लर्जी के साथ, व्यापारी के साथ अपनी आर्मी को भी भेज देती थी। The imperialistic power sent their armies to help the clergy. वो वहाँ से अपनी आर्मी भेजती थी ताकि क्लर्जी की हेल्प हो सके और मर्चेंट की हेल्प हो सके और वो उन हिस्सों पर विजय पा लें। These armies prepare the role of victory. ये आर्मी, अ, तैयार करती थी वहाँ का विक्ट्री के लिए तैयार करती थी ये, जिससे कि जीत का आखिरी जो पड़ाव होता था उसको ये आर्मीज द्वारा प्रिपेयर किया जाता था। नेक्स्ट हेडिंग है <coughs> बाय ट्रीटीज़। अ, बच्चों ट्रीटी जो होता है, ट्रीटी कहते हैं समझौते को। जब भी दो ग्रुप, दो पार्टी या दो देश कोई भी हो सकते हैं, वो आपस में समझौता कर लेते हैं तो हम उसे ट्रीटी बोलते हैं। Europeans governments made treaties among themselves while there were also treaties between African warlords and rulers. जो यूरोपियन की जो सरकार होती थी वो उन्होंने आपस में जितने भी यूरोप के जो देश थे और वहाँ की सरकार थी आपस में संधियाँ कर लेती थी वो। Uh, while the war treaty between African war, जबकि जो अफ्रीका के जो, अ, वार लॉर्ड व्यक्ति थे और जो शासक थे वो भी, उन्होंने भी की संधियाँ आपस में। ट्रीटीज मेड विद चीफटेन, लेकिन संधि ने क्या करा, जब संधि हो गई तो संधि, अ, संधि के बाद चीफ स्टेन जो नेता या फिर लीडर हम कह सकते हैं वो बने। वह उसका नतीजा ये हुआ कि जो लीडर हुआ करते थे संधियों के जो मीडिएटर होते थे बेस्ड ऑन फ्रॉड, वो फ्रॉड होते थे। Through this treaty the paper division of Africa was completely. इन संधियों के दौरान, इन संधियों के थ्रू पेपर की अकॉर्डिंग अफ्रीका पूरी तरीके से डिवाइड हो चुका था। नेक्स्ट है एक्चुअल कंट्रोल, वास्तविक नियंत्रण। आफ्टर दिस पार्टीशन, इस पार्टीशन के बाद the European powers used their superior military power to crush the opposition in African and conquered it. जो यूरोपियन जो शक्तियाँ होती थीं उन्होंने अपनी सुपीरियर मिलिट्री का यूज़ किया और मिलिट्री के द्वारा उन व्यक्तियों को कुचल दिया, उन अफ्रीकन्स को कुचल दिया जो उनके अपोजिट थे, जो उनके अपोजिशन में थे। द ट्रूथ इज दैट, सच्चाई तो ये है कि Europeans power try to avoid conflict to order to take control of Africa. सच्चाई तो ये है जो यूरोपियन जो शक्तियाँ थी वो आपस में संघर्ष करना नहीं चाहती थी। They divided Africa among themselves. वो अफ्रीका को अपने आप में ही सारी यूरोपियन कंट्रीज में ही बांट लेना चाहती थी। फ्रेंड्स, ये सेकंड क्वेश्चन मैं पहले, अ, फर्स्ट पार्ट में करा चुकी हूँ तो इसे मैं छोड़ रही हूँ। अब हम सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, how did the imperialistic power conquered Asia. अब देखिए जो हमारा एशिया है जिसमें कि हमारा भारत, चाइना ये सब आते हैं, इसके क्षेत्रों पर कैसे विजय पाई यूरोपियन कंट्रीज ने। The imperialistic power, the imperialistic power conquered the Asian countries, Asian countries with, Asian countries with great diplomacy. जो साम्राज्यवादी जो पावर थी उन्होंने विजय पाई, एशिया के देशों पर विजय पाई डिप्लोमेसी के साथ, कूटनीति के साथ, बहुत सोच समझ कर प्लानिंग से। टू अचीव दिस गोल, इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए they used their unlimited powers. उन्होंने इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अपनी असीमित पावर का यूज़ किया। The story of this conquest, ये जो पूरे एशिया के जितने भी क्षेत्र थे, जितने भी देश थे, उन पर विजय पाई, उसके बारे में नीचे दिया गया है। सबसे पहले कंक्वेस्ट ऑफ इंडिया, जो भारत पर जो उन्होंने कब्जा करा उसके बारे में। There was a struggle mainly between the British and the French for the victory over India. सबसे पहले संघर्ष चल रहा था ब्रिटिश सरकार में और फ्रांस सरकार में कि भारत पर कौन विजय पाएगा। इन 1763, 1763 में the British completely defeated the France, uh, the French and their monopoly on Indian trade got installed. 1763 में ब्रिटिश ने पूरी तरीके से फ्रांस को हरा दिया और अपनी मोनोपोली स्थापित कर ली, एकाधिकार कर लिया और व्याप-, एकाधिकार व्यापार, व्यापार घोषित कर दिया हमारे भारत पर। India was ruled by British East India Company. सबसे शुरू में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, वो व्यापार के उद्देश्य से हमारे भारत में आई थी सबसे पहले, अ, टिल 1857। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1857 तक राज किया। बट लेटर, लेकिन बाद में, बट लेटर, लेकिन बाद में its rule came under the government of England. लेकिन बाद में 1857 में ही ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ये रूल छीन लिया गया और, अ, डायरेक्ट वहाँ की इंग्लैंड की जो गवर्नमेंट की उसके हाथों में हमारे भारत की सत्ता आ गई।
इन 1877, 1877 में British queen assumed the title of the empress of India. 1877 में ब्रिटिश की जो रानी थी क्वीन, उन्होंने अपने ये टाइटल ले लिया, एम्प्रेस ऑफ इंडिया का टाइटल ले लिया। The British used all the resources of India to fulfil their interest. British सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने सारी, ब्रिटिश सरकार ने सारी जो हमारे भारत की रिसोर्सेज थी, संसाधन थे, मिनरल्स थे, वो सब यूज़ करे अपने रुचि को, अपने इंटरेस्ट के लिए। उन सब चीज़ों का यूज़ करा, सब ब्रिटिश में ले गए वो। The handicrafts here were destroy. जब उन्होंने अपना व्यापार, अपनी चीज़ें जो, अ, ब्रिटिश की थी वो यहाँ पर बेचने लगे, तो हमारे भारत की जो हैंडीक्राफ्ट की जो चीज़ें थी वो सब डिस्ट्रॉय हो गया, उनका व्यापार बिल्कुल बंद हो गया। टू पॉपुलराइज्ड इंग्लैंड गुड, क्योंकि व्यक्ति इंग-, इंग्लिश चीज़ें, इंग्लिश गुड, इंग्लिश सामान को पसंद करने लगे। Indians were treated like slave, और भारत के जो व्यक्ति थे उनको गुलामों की तरह ट्रीट किया जाने लगा ब्रिटिश सरकार के द्वारा। एज अ रिजल्ट, इसका क्या परिणाम हुआ? India became completely weak from economy point of view. इसका ये परिणाम हुआ कि जो भारत था वो आर्थिक रूप से पूरा कमज़ोर हो चुका था। नेक्स्ट हेडिंग है विक्ट्री ओवर चाइना। जो यूरोपियन कंट्रीज थी उन्होंने चाइना पर कैसे कंट्रोल किया। The story of imperialism in China started with the opium wars. जो साम्राज्यवाद की जो कहानी शुरू होती है चाइना में वो होती है ओपियम वार्स। ओपियम वार के द्वारा शुरू होती है। ये ओपियम एक, अ, नशीला पदार्थ था, उसका व्यापार के लिए उसके वार से शुरू होती है। इनफैक्ट वास्तव में the British merchant use to trade opium illegally in China. क्योंकि जो ब्रिटिश व्यापारी थे, ब्रिटिश सरकार थी, वो व्यापार करती थी चाइना से, इलीगली करती थी, वो अवैध रूप से, कानूनी रूप से नहीं करती थी, चोरी चुप्पे से वो यहाँ से व्यापार करना चाहती थी चाइना से। इन 1839, 1839 में अ चाइनीज ऑफिसर कॉट, 1839 में एक चाइना के ऑफिसर ने, अ, उन, अ, पकड़ लिया उन्हें, उनके शिप को पकड़ लिया और डिस्ट्रॉय कर दिया, लेडन विद ओपियम, जो कि पूरा, अ, ओपियम से भरा हुआ था, उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया चाइना के ऑफिसर ने। ऑन this, इस पर British waged war against China, इस पर ब्रिटिश ने युद्ध कर दिया, चाइना के विरुद्ध हो गया वो। And defeated them the received a huge amount of money, और, अ, चाइना को हार का सामना करना पड़ा। और a huge amount of money from as a damage, और चाइना पर ये थोप दिया गया कि तुमने हमारा शिप और कितनी सारी चीज़ें नष्ट की हैं, डैमेज की हैं, उसका तुम्हें हर्जाना देना पड़ेगा, भुगतान करना पड़ेगा। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अतिरिक्त China also had to open 5 of its port of the, और चा-, ब्रिटिश ने ये शर्त भी रखी कि तुम्हें हमारे लिए पाँच पोर्ट और ओपन करने पड़ेंगे ताकि हम वहाँ से व्यापार कर सकें। अदर वेस्टर्न कंट्रीज़, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए कंट्रीज़ के लिए also imposed similar condition on China. As a result इसका क्या परिणाम हुआ कि China came under the grip of imperialism. अब चाइना भी साम्राज्यवाद की पकड़ में आ चुका था। The most important event of imperialism expansion, जो साम्राज्यवाद का जो फैलाव था, China was the defeat of China in the war with Japan. China, China हार चुका था युद्ध में जापान से। विक्ट्रियस जापान, और जो जापान जीत, जीता हुआ जो जापान था, इन फ्लिस्टेड डॉलर वन हंड्रेड फिफ्टी, और जो एक सौ पचास डॉलर थे, एक सौ पचास मिलियन डॉलर जो थे इन डैमेज और चाइना, उसने कहा कि तुम्हें इतने देने पड़ेंगे, डैमेज हो गया उसे चुकाने के लिए, क्योंकि ब्रिटिश सरकार को एक सौ पचास डॉलर भुगतान करने थे, तो चाइना को कर्ज लेना पड़ा रसिया से, फ्रांस से, ब्रिटेन से, and Germany gave loans to China, और जर्मन से, इन सभी देशों से चाइना को लोन लेना पड़ा ताकि वो अपने कर्ज को उतार सके। In return for this loan, इस लोन के रिटर्न में these four nations divided China into their respective spheres of influence. ये जो जिनसे लोन लिया था ये भी कंट्रीज अपने, अ, लग गए कि हमें भी अब चाइना पर अधिकार करना है, क्योंकि चाइना तो लोन दे नहीं पाएगा तो हम इस पर अधिकार कर सकते हैं। Later the United State also intervened, और बाद में यूनाइटेड स्टेट भी इंटरफेयर करने लगा चाइना में, and gain its right, uh, to trade, और उसने भी अधिकार प्राप्त कर लिया व्यापार करने का। This process of dividing China into spheres of influence is called cutting down of the Chinese melon. यही जो प्रक्रिया थी चाइना को बांटने की, चाइना को डिवाइड करने की, इसी प्रोसेस को, इसी प्रतिक्रिया को, अ, कहा जाता है cutting down of Chinese melon. China का जो खरबूजा, जो मेलन होता है, इसे इस नीति से कहा जाता है, खरबूजे की नीति से कहा जाता है। नेक्स्ट जो विजय पाई वो है imperialism in South and South East Asia. अभी यूरोपियन जो कंट्री थी वो शांत नहीं बैठी थी, अब उन्होंने नियंत्रण करना शुरू किया साउथ में एंड साउथ ईस्ट एशिया में। नेपाल, श्रीलंका, बर्मा जो कि आज मॉडर्न में म्यांमार है, अ, Malaya, Indo China, Thailand, Philippines island are include in South and South, South East Asia में ये सभी देश आते हैं। The British took control of Sri Lanka. British सरकार ने अब श्रीलंका पर अधिकार कर लिया and earn a lot of money by planting tea and rubber garden there. और वहाँ पर अपना व्यापार करना शुरू कर दिया, अ, टी के बागान लगा, चाय के बागान और रबड़ के बागान लगाकर। They also took Malaya under their control. और ब्रिटिश सरकार ने मलाया को भी अपने कंट्रोल में कर लिया। The United State also join the imperialism race in South East Asia. और यूनाइटेड स्टेट भी पीछे नहीं रहा, वो भी ज्वाइंट हो गया कि मैं भी इन पर, इन पर अधिकार करूँगा। लेट नाइनटीन सेंचुरी, उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक जो यूनाइटेड स्टेट था वो भी इस रेस में शामिल हो गया। नेक्स्ट है जो पॉइंट है, imperialism in Central and West Asia. Central में और वेस्ट एशिया में अब यूरोपियन कंट्रीज ने कैसे नियंत्रण किया। England and Russia were, uh, rivals in the control of China Asia. England और रसिया अब लग गए थे, अ, कंट्रोल करने के लिए जो एश-, सेंट्रल एशिया को, ईरान को, अफगानिस्तान एंड तिब्बत को। इन 1907, 1907 में an agreement was reached between these two powers. एक एग्रीमेंट हुआ इन दोनों के बीच 1907 में, रूस के बीच और, अ, इंग्लैंड के बीच। अकॉर्डिंग टू विच, इसके अनुसार both the countries agreed not to interfere the Tibet. इस एग्रीमेंट के बाद दोनों देश, अ, मा-, दोनों देश ने एक्सेप्ट किया कि अब हम तिब्बत को नहीं छेड़ेंगे। Russia also consider Afghanistan outside its sphere of influence. और रूस ने कहा कि अफगानिस्तान हमारे कंट्रोल से मतलब बाहर हुआ है, बाहर है। But considering an one area of Iran neutral, बस ये समझते हुए कि ईरान का एक एरिया जो है वो न्यूट्रल है, उदासीन रहा, जो कि किसी में भी, अ, नहीं आया था। द रिमेनिंग पार्ट, लेकिन इस ईरान को छोड़कर बचे हुए सभी part divided between two countries, सारे पार्ट जो थे वो डिवाइड हो गए दो कंट्री के बीच, इंग्लैंड के बीच और रसिया के बीच। आफ्टर द रशियन रिवॉल्यूशन, जो रूस की जो क्रांति हुई थी उसके बाद Russia, Russia gave up its right in Iran. Russia ने अपने जो अधिकार थे जो गेव अप कर दिया, ईरान को ही दे दिए उसके अधिकार। But England increase its influence, लेकिन इंग्लैंड ने अभी तक पीछा नहीं छोड़ा था, इंग्लैंड अपना प्रभुत्व जमाता रहा ईरान पर। After the end of the monarchy in China, मोनार्की के बाद चाइना में 1911 में Britain took over Tibet as well as similarly Arab countries. Britain ने पूरी तरीके से 1911 पे कंट्रोल कर लिया था तिब्बत पर और अरब कंट्रीज पर। England, France and the United State increase their influence through their oil companies. France ने, इंग्लैंड ने और यूनाइटेड स्टेट ने अपना प्रभुत्व बढ़ा दिया था इन देशों पर, क्योंकि ऑयल कंपनीज अपनी वहाँ पर खो लगा दी थी वहाँ पर। मीनवाइल तभी Japan also emerged as an imperialist power. अब जापान भी आ गया था साम्राज्य शक्ति में। It expanded his influence in China. उसने भी अपनी शक्तियों को बढ़ाना शुरू किया कि चाइना पर कंट्रोल कर लूँगा। And made Korea his colony. और जापान ने कोरिया को अपनी कॉलोनी बनाया 1910 में, 1910 में। इस प्रकार से by the time of first world war, अब समय आ गया था क्योंकि 1910 की ये बात है और 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वार का समय आ गया। The imperialistic power had captured almost all the countries of Asia. जो साम्राज्यवादी जो शक्तियाँ थी उन्होंने ऑलमोस्ट एशिया के सभी देशों पर नियंत्रण कर लिया था। फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो, आपको अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.